दोस्तों एक बार फिर से एक और सरप्राइज लेके मैं जा रहा हूँ। एक हमारी ज़रूरतमंद बहन थी, उन्होंने तो लिटरली तो लिटरली you know धागा बांधा था, भाई मान लिया था। वो वीडियो नहीं देखा है लोग देख लेना।
मेरी माँ के पैर की पायल थी, हाथ के कंगन थे और गले में की एक पतली सी चैन थी, तो वो तीस हज़ार रुपये की बेची थी, तब मेरा इलाज कराया था पिछले साल।
गरीबी लोगों की डॉक्टर भी नहीं सुनते, सरकारी में भी नहीं सुनते हैं।
मुझे हमेशा नहीं अपनी गरीबी पे ही रोना आता है।
हाँ,
मैं मम्मी से बोलती थी, मम्मी भगवान ऐसा क्यों करता है कि मतलब किसी को इतना रईस कर देता है कि वो मतलब कुछ भी कर सके, और हमें इतना गरीब क्यों किया है कि हमारे पास इतने भी पैसे नहीं जो मेरा इलाज अच्छे से करा सके।
तो ममता जी का ट्रीटमेंट चल रहा था। क्या
मतलब सफदरजंग हॉस्पिटल में हम गए थे, वहाँ पे हमारा इलाज चल रहा है, मतलब दो महीने हो गए वहाँ पे जाते जाते, लेकिन अच्छे से वहाँ पे सुनवाई नहीं करते हैं।
हम्म हम्म क्या बोलते हैं, क्यों नहीं करते मतलब ऐसा?
इसलिए नहीं करते क्योंकि हम गरीब लोग हैं ना, इसलिए नहीं करते हैं।
और
जो पैसे वाले लोग होते हैं उनकी जल्दी से सुनते हैं, भी नहीं करते हैं ना, ये इधर उधर भगाते ही रहते हैं बार बार रिपोर्ट के लिए।
पैसे वाली होती तो हमारी सुनती हमारी, बुलाते ही रहते हैं वे।
ये पंद्रह दिन में रिपोर्ट आती है तो उसके लिए पूरा डेढ़ महीना लगा दिया कि अब
हम्म रिपोर्ट देने में।
हाँ
हाँ कि अभी नहीं आई है, कि तैयार नहीं हुई है। और उनसे कुछ बोलो कि मैम हम इतना किराया भाड़ा लगा के आते हैं, पैसों की परेशानी है, तो वो नहीं सुनती हैं, वो डांट और लगाती हैं।
अच्छा। हम्म
बोल ये बोलती हैं ये कि हमारे घर में हो रहा है जो आपको एकदम से निकाल के दे दो,
क्या बोलती हैं? ऐसा बोलते हैं
हाँ, ऐसे
और नहीं तो क्या।
सफदरजंग हॉस्पिटल में दिल्ली में?
हाँ।
ऐसे ही बोलती है।
तो ये आठ नवंबर का टेस्ट है इनका। ये क्या, ये सफदरजंग हॉस्पिटल का? अच्छा हाँ, National Institute of Pathology I C M R, ये देख सकते हैं आप ममता जी का।
हाँ,
ये है आठ नवंबर का टेस्ट, ये इनकी रिपोर्ट है, हिस्टो स्किन बायोप्सी।
कोई सुनवाई नहीं करती मेरी लड़की, फिर हाथ जोड़ती रहती है। अब
अभी तो यहाँ से काम खत्म हो जाएगा तो हम चले ही जाएंगे हमारे मतलब।
अच्छा ये घर ही चले जाओगे?
हाँ।
नहीं आप इलाज कराओ, ये दिल से है, ये है, ये लो।
Thank you भैया, ये कभी सोचा नहीं था मैंने कि इतना ऐसा मेरे साथ नहीं पूरा हो गया।
दिल में कभी नहीं सोचा भैया हमने कि हमारी लड़की धूप। हाँ, फिर कहती मम्मी एक आध लाख रुपया मिल जाए,
सही बोलते हैं कि भगवान पहले, सही
हैं?
एक आध लाख रुपया मिल जाए मम्मी तो मेरा इलाज हो जाए।
बोलते हैं।
मेरे भाई इतना गरीब क्यों कर दिया है भगवान ने। फिर कहती बेटा कोई बा, कोई बात ना भैया, लो भाई बेटा चाबी बैठ।
Thank you भैया, आपके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आज से मैं आपको भाई मानती हूँ। भाई बहन के प्यार के लिए सिर्फ इस धागा की जरूरत होती है।
नहीं नहीं ठीक है, सही नहीं कोई नहीं, आप इलाज कराओ, हम लोग आपके साथ हैं, ठीक है। एंड वो इतना परेशान थी कि मैं आपको क्या बताऊं, उनकी फैमिली पूरा ट्रबल में थी। उस बच्ची के पिता नहीं है, एक इकलौते भाई है जो अर्निंग मेंबर है, कमाने वाले थे, कमाने वाले हैं उनके घर में, तो इलाज कराने तक के पैसे नहीं थे। लेकिन हमारे होते हैं, जब हम उनको भाई मान ही लिया है तो हम जितना हो सकता है कोशिश कर रहे हैं। तो आज भी एक बार उनसे सरप्राइज, उनके लिए सरप्राइज लेके आ गए। और अब अब उनके पास इतना सफिशिएंट फंड्स हो जाएगा कि उनका ट्रीटमेंट अच्छे से हो जाए, because last time हमने कुछ पैसे दिए थे। आज एक बार फिर से हम आ, कुछ हेल्प करने आए हैं छोटी मोटी, एंड फिर आने वाले एक आध महीने में दोबारा से अपडेट लेंगे कि कैसा चल रहा है। तो आइए चलते हैं। ये रहा हमारा सरप्राइज, कैसे हो नेताजी?
बहुत बढ़िया।
कैसा लगेगा उनको सरप्राइज?
बहुत अच्छा लगेगा, बहुत खुश हो जाएंगे वो तो।
आ गई।
अरे भैया खूब धन्यवाद, खूब आपको धन्यवाद मेरे लाल खूब।
<laughs> आइए माता जी, चलते हैं घर में।
अच्छा
ममता जी, आंटी जी, कैसे
नमस्ते भैया जी।
नमस्ते भैया।
हैं आप जी?
अब तो थोड़ा सुधार आ ही जाएगा ज़िंदगी में।
हाँ हाँ हाँ
मतलब डॉक्टर से बात की है ना, तो हम आज कल में हाँ जाने वाले
अच्छा,
हाँ
थे।
प्राइवेट हॉस्पिटल में?
हाँ
हाँ प्राइवेट में ही जाएंगे लेकर।
हाँ नहीं, प्राइवेट में जाओ, वो हॉस्पिटल चेंज कर दो,
हाँ
हाँ, वो तो चेंज भी कर देंगे।
जहाँ ठीक से पूछताछ नहीं हो रही वहाँ उस जगह को चेंज कर दो।
नहीं अब नहीं जाएंगे, वहाँ में नहीं जाएंगे भैया हम लेकर। अब तो जंगल में घूमते ना बाइक लेके, उससे कल जानकारी
हाँ हाँ
एक डॉक्टर भैया उनसे हमने बात की है तो बोल रहे थे कि मतलब एक स्किन वाला अच्छा
करे। हाँ
हम्म
डॉक्टर है, मतलब तो वहाँ पे हम चलेंगे के तो।
हाँ वहाँ लेके चलो, मैं भी चलूँगा संग तुम्हारे।
और किसी ने मुझे बताया था वो मतलब इन्फेक्शन है कुछ, मतलब ऐसा कैंसर ऐसा कोई मेजर बड़ी सी चीज़ नहीं है, इन्फेक्शन है उसमें।
हाँ
हाँ
तो कुछ लोशन वोशन बताया था, तो अब सही प्राइवेट हॉस्पिटल में जाओगे ना वो क्योर कर देंगे, ठीक है।
अच्छा।
ऐसी चीज़ें तो दिखाना है, ऑब्वियसली पैसा वैसा लगता है।
जब भी तुम मुझे पता है और भी ज़्यादा टेंशन हो रही थी, सब यही बोल रहे थे ना कि ये ऐसा चेकअप जब भी होता है जब वो कैंसर वगैरह होता है तो तुम।
इसमें टेंशन है कि वो वो मना कर रहा है डाकदारी को जो नहीं है लाली तू समझा रहा।
नहीं नहीं, जहाँ तक हमारे जो मेरे को किसी ने बताया था वो कैंसर तो नहीं है, इन्फेक्शन बताया था, लेकिन आगे बढ़ सकती है प्रॉब्लम अगर टाइम से इलाज नहीं करवाया तो, ऐसा बोला था मेरे को, ठीक है।
हाँ अच्छा अच्छा अच्छा।
तो आप लोग टाइम से इलाज कराओ।
हाँ, आप कराएंगे हम जब से तो मतलब वो ही नहीं थे हमारे लिए कि कुछ भी पास नहीं था तो कहाँ से कराते,
हाँ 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 कोई सुविधा नहीं है।
सही बात है,
सरकारी में ही भाग रहे थे। लेकिन अब तो आप इतना कुछ करा रहे हो तो मतलब मेरी मुझे तो उम्मीद है कि मैं अब सही हो जाऊंगी।
हाँ जब तक वहीं भाग रहे अब देखो कर रहे हैं तो अब सरकारी में नहीं जाएंगे करते हैं। हाँ
और मेरी हाँ जिन
बिल्कुल सही हो जाओगे आप। जितना इलाज की हेल्प हमसे हो सकी हम कर रहे हैं, और आज भी हम आपके लिए लाए हैं, ठीक है।
thank you भैया, बहुत बहुत शुक्रिया आपके लिए, इतनी
हाँ खूब
ये
दुआएं दूंगी दिल से, ये तो मैं ही जानती हूँ कितनी दुआएं दूंगी आपके लिए।
खूब दवाई देंगे मेरे बेटा और नेताजी को।
दस हजार रुपये, ठीक है।
अच्छा ठीक है, इनसे मेरा अच्छे से ट्रीटमेंट हो सकेगा।
हाँ खूब भैया हाँ
पैंतीस हजार उस दिन थे, फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज हो गए, पैंतालीस हजार रुपये।
हाँ हाँ पैंतालीस।
हाँ हाँ इलाज
अब हम उम्मीद करते हैं कि इससे इलाज
हाँ अच्छे
हो जाएगा मेरी बेटी
बेहतर हो जाएगा पहले से,
से इलाज हो जाएगा मेरा।
को इलाज हो जाएगा खूब।
है ना माता जी?
हाँ हो जाएगा मेरी बेटी को इलाज।
अब आप खुश हैं? उस दिन आपकी आंखों में आंसू थे, आज हमें खुशी चाहिए।
खूब खुश है मेरे बेटा, खूब खुश है, खूब खुशियाँ तो खूब खुशियाँ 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 आए तुमको, तुम्हारे घूमन वाले को और तुम्हारे और ऊपर है उनको खूब धन्यवाद है भैया, खूब खूब तुम्हारी उम्र बच्चों की सबकी घरवाली उनकी सबकी भैया खूब सबको धन्यवाद है।
बहुत खुश हैं हम आज। आपकी इतनी लंबी उम्र हो कि हमेशा आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ रहें। मुझे तो एक भैया के रूप में कृष्ण भगवान आ ही गए आज मेरे लिए।
हाँ आइए गए भैया मेरे। हाँ
हाँ सच्ची में।
नहीं नहीं, बस ऐसे ऐसा नहीं होना चाहिए किसी का इलाज पैसों की वजह से रुक जाए, तो वही हमने इसलिए कोशिश की कि मतलब इलाज ना रुके, सही जगह इलाज मिले।
ऐसा मेहमान कोई ना। हाँ हाँ तो देखो।
तो आप लोग हॉस्पिटल चेंज कर दो
अब तो मैं सही हो ही जाऊंगी।
हाँ बा अब नहीं जाएंगे उसको।
पहले तो मैं सोचती थी कि मेरी तो ज़िंदगी जब तक चल रही है तब तक चल रही है, मुझे कुछ नहीं मिलेगा अपनी ज़िंदगी में देखने के लिए।
मैं भी जो ही सोचती, मैं अब इसको लेकर कहाँ कहाँ भाजूँ अकेली,
लेकिन हाँ अब मुझे उम्मीद हो गई है क्योंकि
जी।
मेरे को इतनी जानकारी नहीं है कौन से हॉस्पिटल को लेकर जाऊँ बेटा, मैं कौन से को नहीं जाने।
सही बात है, नहीं समझ सकते हैं, परेशानी होती है, लेकिन एटलीस्ट अब पैसे होंगे तो आना जाना वाना हॉस्पिटल
हाँ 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 तो पैसा बता दिया।
फिर तो मतलब
वगैरह कुछ हो सकता है ना।
हाँ हाँ बहुत कुछ हो सकता है।
बहुत कुछ हो सकता है, कुछ नहीं, जिंदगी समझ जाएगी। मतलब
हाँ मैं जो तो ज़िंदगी से चली जाती मेरे घर से, जो ऐसे तुम बार बेटे नहीं मिलते तो मेरे को चली जाती मेरे घर से ज़िंदगी, मेरे घर से चली जाती इसी। अब मैं तो इतना पैसा नहीं कर पाती तो मैं कहाँ से इलाज कर लेती इसका, इतने पैसा नहीं है मेरे पास में तो मैं कहाँ से कर लेती इतना इलाज।
सही बात है,
अब अभी हाँ हाँ बर्बाद कर देते।
सही बात है। बीमारी एक ऐसी चीज़ है जो इंसान को बर्बाद कर देती है ना, समझ सकते हैं।
हम तो पहले से ही बर्बाद थे, हमेशा रोना आता था कि भगवान ये क्या कर रहा है, पापा तो पहले से ही नहीं थे, अभी पूरी फैमिली को इतना दुख क्यों दे रहा है हमारी को।
हाँ हाँ
मम्मी को सांप ने काट लिया था, हमारे घर में
सांप ने काट खाई बेटा, मैं इसी
अच्छा जी,
रोशनी
इसमें काटी
झुग्गी में?
रोशनी नहीं थी ना। हाँ, यहाँ पे नहा रही थी तो यहीं पे काटी थी मम्मी।
जी मैं इसमें नहाते थे। हाँ
अच्छा, ये वॉशरूम है, नहाते हैं यहाँ पे। तो ये झुग्गी है,
जो काटी बेटा इस पैर में काटी जा।
ये मम्मी का निशान है, सांप ने काटा था यहाँ पे,
हाँ सर हाँ यहाँ काटा,
एक सेकंड,
इस जगह पे।
हाँ यहाँ काटा बेटा, मेरे बहुत बहुत परेशानी कर रही है मेरे लाल मुँह पे तो।
ये
हाँ,
हाँ जी सांप ने काटे जो
सांप
दो साल
सांप ने काटा, काला सांप
ने काट लिया?
इतना बड़ा सांप था काला, नहा रही थी मम्मी तो मतलब रोशनी नहीं थी, शाम को काम करके आई थी मम्मी, मेहनत करके
वो। हाँ काला सांप वो। हाँ ऐसे ही।
जी जी,
आई थी, तो यहाँ पे नहा रही थी मम्मी।
हाँ आठ बजे काट लगी, आठ सात बजे गर्मी
मैंने खाना वाना बना के रख लिया था। फिर मतलब मैं मम्मी से बोली थी मम्मी पहले खाना खा लो फिर नहा लेना, तो बोली थी नहीं बेटा मैं पहले नहाऊंगी उसके बाद खाना खाऊंगी। तो
भैया मेरे
फिर
हमारे घर में
हाँ फिर वहाँ
सांप ने काटा, फिर क्या हुआ?
फिर मतलब सांप ने काट लिया तो ऐसे ही मतलब यही यही थे सामने वाले हमारे जिया जी,
फिर परिवार यहाँ और भी जानकारी बारे जी बारे। हाँ जी
हम्म हम्म,
तो यही सब नहीं लेके भग गए थे।
बादाम जी भाजी भाई जी यही ले गए।
भैया भी नहीं थे घर पे, मैं ही थी सिर्फ।
हाँ
बाप रे,
तो मैं रो रही थी तो यही सब पड़ोसियों लेके भग गए थे ना मम्मी के लिए
जी जी,
बादाम भाजी आई ले गए।
लाल बहादुर हॉस्पिटल में। तो मम्मी में कुछ भी नहीं रहा था, यहाँ पर ही मुंह में से झाग निकलने लगे थे, नहीं होश
हाँ कुछ नहीं रहा बेटा मेरे।
अच्छा,
था नहीं कुछ, बेहोशी में ही लेके गए थे। फिर वहाँ पे जाके आई सी यू में भर्ती कर दी मम्मी, तो चार दिन में उसमें होश आया था मम्मी के लिए। फिर हम मम्मी को लेके मतलब कोई नहीं था वहाँ पे रहने वाला, मैं ही रही थी मम्मी के साथ में।
यही भाजा दौड़ी करते रही
तो हम पंद्रह दिन में मम्मी को हॉस्पिटल से लेके आए थे। फिर उसके बाद में इसमें ना पैर में इन्फेक्शन फैल गया, मतलब
बड़ी बड़ी। हाँ फैल गया, काटने को होगा ये, काटने को
हम्म हम्म,
यहाँ पे नहीं इसमें इन्फेक्शन फैल गया था, इसमें सारे में एकदम पत्थर सा बन गया था यहाँ पे।
होगा। हाँ काटो कैंची से काट काट के फिर जो लिखा रहा।
फिर मतलब इसमें एकदम बदबू
अच्छा,
हाँ
आने लगी थी, तो फिर लेके गए थे वहीं पे हॉस्पिटल में हम।
हम्म।
इतना इतनी बीच का सारा ये मांस काट काट के निकाला था, जब ये कम से कम तीन चार महीनों में ही पैर सही हुआ था।
पैर सही पर परी रहती खाट पे बेटा मैं तो।
उसके बाद फिर ये मेरे पे हमेशा हमें तो दुख ही दुख रहा है, कभी ज़िंदगी में सुख नहीं मिला है हमारे लिए।
हाँ
तो ऐसे मतलब अभी भी झुग्गी में जैसे सांप वाप आ जाता है अभी भी?
बहुत।
आ जाते बेटे,
अभी तो दो तीन महीने पहले तो मतलब इतना बड़ा सांप निकल आया था, जब भी मैं अकेली थी घर पे, ये मम्मी मम्मी सब दर्शन करने चले गए थे माता रानी के, तो मैं अकेली थी शाम को
जाई नहीं वहाँ से लेकर वहाँ से
तो कैसे मतलब फिर यहाँ पे होता है आप लोगों का?
जी जंगल में से बेटे आ जाते हैं, घूम घाम के आ जाते हैं, झुग्गी में को आ जाते हैं।
बहुत बड़ा सांप निकला था तो वो भी पकड़वाया था मतलब।
हाँ
देखिए ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे ऐसे एक झुग्गी में ऐसे रहना पड़ता है,
इसी में। हाँ तो परेशानी
और कर लेते हैं उस पर।
समस्या है। चलो आप लोग इससे इलाज करवाओ, फिर हम लोग एक दोबारा एक आध महीने में फिर आएंगे, देखते हैं ट्रीटमेंट कैसे बढ़ रहा है, क्या आप बोलते हैं डॉक्टर।
हाँ चलो
ठीक है,
अच्छा सही है।
ठीक भैया, हाँ
ठीक है माता जी,
हाँ सही है, धन्यवाद।
नमस्ते भैया, बहुत बहुत शुक्रिया
आप लोग ध्यान देना, हम लोग फिर
हाँ ध्यान
आपके लिए।
दोबारा आएंगे, ठीक है।
हाँ सही है भैया, खूब उम्र हो बहन बेटा, खूब मेरे की खूब उम्र हो लंबी बेटा मेरे खूब
आपकी बहुत लंबी उम्र हो मेरे भाई।
Thank you माता जी, खुश रहिए आप लोग, आपको खुश
जी है भैया, खूब खुश
बहुत खुश हैं आज भैया हम।
देख के अच्छा लग रहा है।
खूब खुश है भैया।
अब हम जाएंगे कहीं पर अच्छे से
चलो
हाँ अब जाओ, अब अब
ट्रीटमेंट कराएंगे अपना,
जी,
जाने पर जा बोलो दस बजे आ जाऊँगा मैं,
तो हम सही भी हो जाएंगे।
अच्छा
अब दस बजे हम अब निकल जाएंगे आपको लेके।
ठीक है, आप लोग करवाइए ट्रीटमेंट, ठीक है, फिर हम एक आध महीने में फिर देखेंगे कैसा चल रहा है।
हाँ हाँ हाँ।
नीडी लोग हैं, लेकिन किसी एक परिवार के लिए करो तो कम से कम इतना कर दो कि you know उनको पैसों की वजह से प्रॉब्लम ना आए अपना इलाज करवाने में। I believe अब इनसे उनकी काफी हद तक उस फैमिली की हेल्प हो जाएगी, उनको राहत मिल जाएगी आने जाने में, दवाइयों में जो भी खर्चे आते हैं। तो हम लोगों को कोशिश करनी चाहिए कुछ ऐसे ही अच्छा करने की। एंड कोशिश करते करते मेरी आंख में कुछ चला गया था, यहाँ पे थोड़ा सा लाल हो गया, उसको इग्नोर करें। एंड जैसे मेरे को काफ़ी सारे मैसेज आ जाते हैं ऑल ओवर the India से कि हमको भी हेल्प करो। देखिए एक इंडिविजुअल आदमी हूँ मैं, हम लोग कितना ही कर सकते हैं, लेकिन हम लोग कोशिश करते हैं कि थोड़ा बहुत करें, तभी तो हम लोग वीडियो बनाते हैं कि आप लोग भी इंस्पायर हो, सब एक दूसरे की मिलकर हेल्प करें। लेकिन अगर कोई दिल्ली में है, मतलब दिल्ली और दिल्ली के एन सी आर में कोई है जो सच में ट्रबल में है, मतलब जिनको जेन्युइनली हेल्प की नीड हो, जो बहुत प्रॉब्लम में गुजर रहा हो, you know help ऐसी नहीं है कि बहुत से मैसेज मेरे को ऐसे भी आ जाते हैं कि हमको आईफोन दिला दो, ये कर दो, वो कर दो। सी यहाँ लोगों को जान के लाले पड़े हुए, खाने के पैसे नहीं और लोगों को आईफोन फोन वोन चाहिए। हेल्प मतलब कि जो सच में ट्रबल में हो, जिनका परिवार है ना, जिनकी जीवन जीने में इतनी दिक्कतें आ गई कि वो नहीं हो पा रहे, तो आप लोग, मैं नंबर दे दूंगा अपना, आप लोग व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपनी you know video बना के अगर भेज देंगे तो एक थोड़ा सा एक आइडिया मिल जाएगा किस टाइप से आप लोगों को हेल्प की नीड है। एंड फिर मैं कोशिश करूंगा, सी मैं ये तो नहीं प्रॉमिस कर सकता कि मैं हर बंदे को कर दूं, लेकिन अगर किसी एक दो की भी मैं कर पाऊं तो मेरे लिए बहुत बड़ी ब्लेसिंग होगी। तो जो दिल्ली में हूँ बस ये ध्यान रखें, अगर दिल्ली के बाहर हूँ तो मेरे लिए अभी पॉसिबल नहीं है क्योंकि मैं दिल्ली में रहता हूँ। तो दिल्ली में अगर कोई हो या फिर आप किसी को जानते हो जेन्युइनली बहुत ट्रबल में है, you know, तो आप लोग व्हाट्सएप पे कर सकते हैं। एंड मैं सबका नहीं, लेकिन कोशिश करूंगा एक आध का भी अगर हम लोग कर पाए। एक ऐसी चेन बनाना चाहता हूं मैं जहाँ पे कुछ लोग ऐसे जुड़े हैं जो मदद करना चाहते हैं या कुछ लोग ऐसे जुड़े हैं जिनको मदद चाहिए, तो हम लोग काफी कुछ कर सकते हैं। तो ये है, तो आप लोग खुशियां बांटते रहें। फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय, टेक केयर, जय हिंद।